अब लोग का स्वागत है और आज की डेक्टनियों शुरू करते हैं उससे पहले मैं आप लोग को सवाल पुछा था कि जो रियल मी यूबन लॉच्च होआ है ना इसकी प्राइस आप लोग को कैसे लगिए तो यहां पे साड़े सोलह हजार के आसपास लोगों ने वोट किया और काफे interesting यहाँ पर result आया है यहाँ पर 49% लोग यह बोलते है almost half लोग यह बोलते है कि 4 GB वाली की प्राइस तीना वो 45,000 नहीं होनी चाही थी उसकी प्राइस 13,000 रुपे की नीचे होनी चाही थी जी हाँ उसके बाद यहाँ पर 30% लोग बोलते है कि overall price यहाँ पर सारे variants की सही है उसके बाद यहाँ पर 3 GB वाली की प्राइस तीना मैंने बताया था कि 11,000 की नीचे होनी चाही थी वो यहाँ पर 8% लोग बोलते है I don't care यहाँ पर मैंने लखा था 6% लोग फुल थग लाइफ मारके यहाँ पर बोल दिये यह मैंने सेल में होगा था बहुत ही क्यूल लग रहा होगा एंड मैं आपको सेल के अंतर बता दूगा जाड़ने मिसनी करते हैं फड़ा वर से आज की रेक्नूश शुरू करते हैं अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यहाँ पर आप देखेंगे उन्होंने ट्विटर पर शेयर कर दिया यह सारे चेंजेस आपको उसमें जो वो देखने को मिलेगे तो अच्छी बात है कि Realme 1 के अंदर अभी फाइनली कलर OS 5.2 का अपडेट आ चुका है अभी कुछ नहीं पता कि यह लोग इसमें कभी आप लोग आप लोग आप पाई देगे यह जो भी होगा यह सब अरली टुटर से 19 में ही पता चलेगा तो देखते हैं यहाँ पर क्या खास अभी Realme अभी आपको इस फोन के अंदर रियर के अंदर ट्रिपल कैमरा तो मिलेगा ही लेकिन ट्रिपल कैमरे का जो रिंग होगा उसको यहाँ पर एक illuminating light जो सराउंड करेगी मतलब उसको बोलते है लूना रिंग जी हाँ वो light होगी वो illuminate होगी जो आपको इस तरीकी का फीचर मिलेगा तो बहुती कमाल का वीवो का यह next 2 होने वाला है और साथ में हमारे जो फ्रेंड है अरुन सैनी Mr. Who's the Boss चैनल आपको तो पता ही होगा उन्होंने इसका वीडियो अपने चैनल पर डाल दिया है लेकिन डीटिल में नहीं बता है क्योंकि वो embargo पर है इसलिए तो बहुत सारी जानकारी उन्होंने उस वीडियो में शेर करिए मैंने description में आप लोगको link दिया हूँ आप जाके 12 December को ही आ जाएगा और अब यहां पर जो leaks आ रही है वो यह बता रहा है कि यह जो special edition होगा McLaren वाला इसमें आप लोग को 10GB की RAM मिलेगी और 256GB की storage मिलेगी 10GB की RAM मतलब OnePlus 10GB RAM वाले segment में जो एंटर कर दिया है OnePlus 60 के साथ में जिसकी price इसा बता जारे कि 45,000 रोपी के आसपास हो सक अब देखते है 12 December को 10GB RAM वाला OnePlus 60 Special Edition वाला 256GB की storage में क्या price में इंडिया में आता है यह तो मैं आप लोगों को 12 तारीक को ही बता दूँगा तो यह पर Honor की दर्फ से खबर आ रही है और Honor ने फाइनली इंडिया के अंदर अपने Honor के 8C को जो वो लांज कर दिया है और यह वर्ल्ल का पहला smartphone है जिसमें आप लोगो को snapdragon 632 वाला जो वो प्रोसेसर देखने को मिलता है प्राइस यहां पर उन्होंने रखी है 12,000 रुपे की 4GB RAM और 32GB storage वाले की तो खास आप इंप्रूमेंट्स नहीं आपको GP में देखने को मिलेगी और इसमें HD plus की आपको जो डिस्क में मिलती है तो यहां पर आप मुझे यहां पर मैं आपको पोल देता हूँ रियल्मी U1 आपको बेटर लग रहा है कि आप लोगो और का 8C कॉंजर फोन आप पर्चेस करेंगे प्रोसेसर भी देख लीजिए और ओपो बहुत ही जादा एडवर्टैस्मेंट में खरचा कर रहा है और वो पैसे कवर नहीं हो रहे है पिछले साल 0.48 रुपीस बिलियन उनका जो उन्होंने लॉस हुआ था लेकिन इस साल 3.58 बिलियन रुपीस उनका जो लॉस हुआ है तो यह बहुत ही बड़ी बात है क उन्होंने कृट कर दिया नहीं है जैल नहीं सकता हो हाट आड़ा आने से पहला में या से निकल जाता हो यह चीज़ें यह आपको क्या लगता है कि ओपो का टाइम पूरा हो चुका है इंडिया में उसके बात करेंगे तो जी हाँ और भैनो शामी रेड्मी और और फोरे करता था लेकिन अभी खुशकबरी मिल चुकी यह टेक्टर रूइस की निउस से के रेड्मी 4 और 4a में मुझे मी UI 10 का अपडेट मिलेगा आप लोगो मिलना शुरू हो गया होगा दिले दिले आ जाएगा लेकिन बुरी कम्यूनिकेशन कंपनी से जियो एटल आइडिया वोड़ाफोन इनकी यहां पर सब्टेंबर की महीने की जो रिपोर्ट सामने आ चुके है ट्राई की तरफ से जिहां और सब्टेंबर के महीने में कितने किसने कितना ज़्यादा सब्सक्राइबर गीन किया लॉस हुआ और कितन और 6 million subscribers loss हुए और दो आज मेरे घर से हुए वोड़ा फोन का मेरे डैडी ने छोड़ दिये अननेसेसरी मेसेज कर रहा है पोस्ट में अननेसेसरी बिल्स बेज रहा है तो मैं डैडी बोले बेटा पोर्ट कर दे तो वो चले गए साथ में एटल को भी कुछ 2.48 something million का जो वो टिकल लेगा तो यह कुछ results यहां पर सामने आया है जो ट्राय ने हमारे साथ में शेयर किया है तो यहां पर Asus के तरफ से बहुत ही interesting ख़़र आ रही है और यहां पर आज एक नहीं बल्कि दो ख़़र आ रही है सबसे पहला जो Asus का Zenfone Max Pro M2 है यह 11 December को जो इंडोनेशिय में launch होगा वो अपनी official page पे क्या कुछ जो शेयर कर रहे है सबसे पहली चीज़ तो आपको 5000 mh की बैटरी मिलीगी यह वहां पर confirmed हो चुका है दूसरी चीज़ इसमें आपको इस बार यहां पर आपको इस बार यहां पर यहां पर आपको यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर अल्ट्रा आपको 120 वाइड एंगल वाला कैमरा भी मिलेगा और फोटो देखेंगे आपको फुल ग्लास बेक मिल रहा है डूल कैमरा पिछी की तरफ दिकर फिंगरपिंट स्कैनर तो एक नए तरीके का फोन आ रहा है अब यह क्या प्रोसेसर होगा कौन से सप्राइज सेग् प्राइट नजर नहीं आ रहा है जब से वाटसेप को फेस्बुक ने एक्वाइड किया था 21 बिलियन डॉलर में 2014 के अंदर वाटसेप के यहां पे दो को फाउंडर थे उन्होंने कुट कर दिया और रिसेंट यहां पे जो कुछ एक इंडिया ने को बिजनेस मैनेजमेंट म हमें यहीं नहीं पता यह सारे चीज़ें मद्य नजर रखके यह सारे लोगों ने कुट कर दिया वो लोग बोलते हैं कि फाइनल अगर ऐसा हो जाएगा तो लोगों को मजा नहीं आएगा दूसरी चीज़ जो एंट्वेंट एंक्रिपिशन होता है यह काफी वीक हो जाएग तो यहाँ पर इंडिया के अंदर एक बहुत अच्छी और गर्व की कबर आ रही है जहाँ पर इसनों ने बताया जा रहा है कि स्पेस के अंदर एक नए सेटलाइट को जो वो लॉंच कर दिया है और यह सेटलाइट के साथ में 30 और टेक्स्ट बुक स्टाइल वाले के टोटल यहाँ पर इंडिया से लगबख से 269 सेटलाइट यहाँ पर चले गए जी हाँ बहुत ही गर्व की बात है हमारे लिए जहाँ पर हाइपर स्पेक्टरल इमेजिंग सेटलाइट अभी रिसेंडी उन्हों ने इसको जो लॉंच किया है जो बहुत ही पौफुल है औ और यह ग्लोबली जाएगा, फोरन सेटलाइट इसको जो नाम पर दिया गिया है और 30 अलग फोरन सेटलाइट भी दाले, टेक्स्ट बुक in-s टाइल किया है तो इंडिया में इस नों ने कमाल कर दिया, डाइसोρ से टलाइट के मार्क को पूरा कर दिया है, और स्पेस में इ दो दिन ऐसा आया था 21 और 22 नुवेंबर का जहाँ पर पब जी ने फॉर्टनाइट को टेक ओवर कर दिया जी हाँ रेविन्यू के मामले में अगर आप देखेंगे एक दिन यहाँ पर ऐसा बताया था रहे कि आया था जहाँ पर IOS के अंदर $1.7 Million का मार्ग को अचीफट किया था पब जी ने जबकि उसी सेम डे में $1.2 Million का मार्ग का फॉर्टनाइट ने अचीफट किया था मतलब यहाँ पर 12 राड़ो अलगबख पब जी का हुआ था तो सिफ 4.5 करड़ो जो Fortnite का हुआ ता मतलब यार कमाल होगी है PUBG ने iOS के platform के अंदर भी revenue के मामले में Fortnite को take over कर दिया जबकि Android में तो राज वो कर ही रहा है तो यह result यहाँ पर सामने आ चुका है जो बहुत ही बड़ी बाते देखते हैं यह PUBG और आने वाले समय में कितने records ब्रेक करता है तो वे Huawei की तरफ से खबर आड़ी और Huawei का Nova 4 करके एक in-display camera वाला smartphone आप लोग को बहुत ही जल्दी जो वो देखने को मिलेगा और recently यहाँ पर कोई Chinese कोई singer Jackson ही उनके बड़े celebration में Huawei ने यहाँ पर यह phone को जान पुचके दिखा दिया होगा और यह phone अगर आप picture देखेंगे तो यहाँ पर वो लोग ने इदम इस style में दिखा है क्योंकि वो दिखाना चाहते थे इसलिए आप लोगों यह phone दिख रहा है एकदम से bezel-less beauty है और सामने आप देखेंगे left side में उपर की तरफ आप लोगो in display जो वो camera दिख रहा है शायद से Huawei यह वाला phone बहुत ही जल्दी launch कर देगा और Samsung को पीछे छोड़ देगा आप Huawei का Nova 4 बोलते ही यह phone होने वाला इसका नाम दिया गया है अब कितना जल्दी Huawei इसको launch करता है क्या price क्या processor होता है यह तो हमें कुछ time में ही पता चलेगा तो यहाँ पर फटा फट से बात करते हैं डील्स की और सबसे पहरी जो डील आ रही है वो इस वाले T-shirt की तरफ से आ रही है जूडियो printed switch shirt है जो आप लोगो अभी सिफ 600 रुपे में मिल सकता है और यह 600 रुपे में आप देखेंगे इसकी quality वैसे बहुत ही कमाल किये specially थंडी के मौसम में आप इसको पेंच सकते हैं मैंने खुद मंगवाया हो तो फिलाल के लिए तो यह सही चल रहा है इसके material वैसे काफी सही है दो आपको strip यहाँ पे जो भी बोलो टी-शिट मिल रहे है सिफ 379 रुपीस में सिंगल बैट ब्लैंकेट है जो सिफ 129 रुपीस में मिल रहा है और उसके बाद आपको leather jacket मिल रहे है जो यहाँ पे आप लोगो सिफ 1749 रुपीस में मिल रहा है और जब वो सिफ books sold करती थी और जब भी कोई एक book sold होता था तो उनकी office में एक गंटी बस्ती थी जिससे उनको पता चलता था कि हाँ उनकी आज एक book जो वो sold हुई है यह बहुती गर्व की बात है और आज देखो Amazon कहां से कहां पोच गया